किसानों के लिए सरकार की तरफ से कुछ पैसा आता है, जिस पैसे को किसानों में बांटना था और ये काम बैंक वालों को करना था। लेकिन जैसे ही एक किसान अपने उस पैसे को निकालने के लिए जाता है तो बैंक मैनेजर उससे कह देता है कि आपकी पेमेंट होल्ड कर दी गई है, अगर आपको इसे निकालना है तो कुछ पैसे देने पड़ेंगे। अब यह बात सुनकर वह किसान उससे कहने लगता है कि जब हमारा पैसा है, सरकार ने हमारे लिए भेजा है, तो आप इसे हमें क्यों नहीं दे रहे? तो जो बैंक मैनेजर होता है वो उसे तरह तरह के कानून बताता है और जब वह नहीं मानता है तो उसे धमकाकर वहां से भेज देता है। इसके बाद जो वह किसान होता है वह थोड़ा सा पढ़ा लिखा था और वह सीधा डीएम साहब के पास पहुंच जाता है। अब डीएम साहब जैसी इस बात को सुनते हैं तो बड़े ही हैरान होते हैं और फिर उसके बाद उसके साथ खुद जाने का फैसला करते हैं। दूसरे दिन डीएम साहब उसी किसान के साथ उसी बैंक में पहुंच जाते हैं उसका साथी बनकर, और फिर उसके बाद कुछ ऐसा होता है कि बैंक मैनेजर ने इस बात की कल्पना भी नहीं की थी। क्या हुआ था इस कहानी में, इससे आगे पूरी कहानी की सच्चाई जानने के लिए video को अंत तक जरूर देखें। ये कहानी है उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव में रहने वाले व्यक्ति करतार की। करतार जिसकी उम्र अभी 20 साल है और उसने अपनी पढ़ाई लिखाई कर ली है, यानी कि ये थोड़ी पुरानी बातें हैं दोस्तों, तो उस टाइम पर थोड़ी बहुत पढ़ाई काफ़ी ज़्यादा हो जाती थी और उसके बाद वह अपने पिता के साथ खेती बाड़ी में हाथ बटाया करता था। एक दिन वह अपने खेतों में काम कर रहा था, तभी उसका एक दोस्त उसके पास आता है और उसे एक नौकरी के बारे में बताता है। वह बताता है कि हम सभी लोग नौकरी करने के लिए जा रहे हैं, अगर तुझे भी चलना है तो तू भी हमारे साथ चल चल और वहां पर हमारी सरकारी नौकरी लग जाएगी, इस खेती बाड़ी के काम से तो अच्छा ही रहेगा। अब इस बात को सुनकर करतार अपने माता पिता को बिना बताए वहां से उन लोगों के साथ नौकरी के लिए चला जाता है। अब जैसे ही शाम होती है तो शाम के समय घर वाले ढूंढने लगते हैं कि करतार कहाँ गया, तो वह अपने खेत के पड़ोसी को, जो उसके पड़ोस में काम कर रहा था, उसको बताकर गया था और अपने खेत में काम करने वाले औजार उसी को देकर गया था। तो वह उसके घर जाकर बता देता है कि करतार तो नौकरी लगने के लिए गया है और वहीं पर रहकर काम करेगा। अब जो करतार के पिता होते हैं वो इस बात से बड़े ही चिंतित होते हैं, क्योंकि करतार उनकी इकलौती संतान था और बड़ी मुश्किलों से उनके घर में बेटे का जन्म हुआ था, लेकिन वो बेटा भी नौकरी करने के लिए चला गया है। इसके बाद वो उससे पूछता है कि वो कहाँ गया है, किसके साथ गया है, तो वह व्यक्ति उसके पिता को बताता है कि ये तो नहीं पता कि वो कहाँ गया है, लेकिन ये जरूर पता है कि उसका फलाना दोस्त है और उसके साथ गया था। इसके बाद जो करतार का पिता होता है उसके दोस्त के घर जाता है और वहां जाकर उनके बेटे के बारे में पूछने लगता है। तो उनका पिता उसे बता देता है कि हमारा बेटा फलानी जगह नौकरी देखने के लिए गया है और किसी ने उसे बताया था कि वहां जाने पर नौकरी लग जाएगी। इसके बाद करतार का पिता अपने बेटे को लेने के लिए वहां जाने की तैयारी करने लगता है और गांव से ही एक पढ़े लिखे व्यक्ति को अपने साथ लेता है और अपने बेटे को ढूंढने के लिए चल देता है। इधर जो करतार अपने दोस्तों के साथ गया था, वहां जाने के बाद उसके सारे दोस्तों में से किसी की भी नौकरी नहीं लग पाई थी और करतार की नौकरी लग गई थी, वो भी सिंचाई विभाग में। करतार इस बात को सोचकर बड़ा ही खुश है और वह सोच रहा है कि अब घर वालों के पास जाऊंगा और उन्हें बताऊंगा कि मेरी सरकारी नौकरी लग गई है। उसको वहां पर दो तीन दिन हो गए थे और दो तीन दिन बाद अचानक से करतार के पिता एक व्यक्ति के साथ वहां पर पहुंच जाते हैं, जहां पर करतार अभी तक नौकरी की खुशी ही मना रहा था।
जैसे ही करतार अपने पिता को देखता है तो एकदम से जाकर उनके गले से लिपट जाता है और कहता है कि बाबा मेरी नौकरी लग गई है, अब मैं सरकारी नौकरी किया करूंगा। मैंने जो पढ़ाई की थी उसी पढ़ाई के आधार पर मुझे यहाँ पर सरकारी नौकरी मिल गई है और अब जीवन भर के लिए मुझे कैसी भी दिक्कत नहीं है। जब तक मेरी नौकरी चलेगी जब तक ठीक है, और जब मैं रिटायर हो जाऊंगा तो उसके बाद मुझे पेंशन मिलेगी, तो बुढ़ापे तक मेरे पास पैसा आता रहेगा और उस पैसे से मैं काम करता रहूंगा। इसके बाद करतार के पिता उससे कहने लगते हैं कि बेटा वो बात तो ठीक है, लेकिन तू घर का इकलौता चिराग है और तू यहाँ पर नौकरी करेगा, तेरे साथ कुछ हो गया तो क्या होगा? हमारे पास ढेर सारी जमीन जायदाद है तो हमें नौकरी की क्या जरूरत है? तू ऐसा कर, अभी के अभी मेरे साथ चल और इस नौकरी को यहीं पर छोड़ दे। अब करतार पहले तो कतराता है, अपने पिता को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन उसका पिता जिद करने लगता है और उसे उस नौकरी को छुड़वाकर वहां से वापस उसी गांव में ले आता है। इसके बाद करतार ना चाहते हुए भी किसी नौकरी की तरफ आंख उठाकर नहीं देखता है और अपने गांव में ही रहकर खेतीबाड़ी करने लगता है। धीरे धीरे समय बीतता है, समय के साथ साथ करतार की शादी हो गई थी और उसके माता पिता बुजुर्ग हो चले थे। करतार के बच्चे भी थे और करतार की उम्र अब लगभग 45 साल हो गई थी, क्योंकि उस बात को काफी दिन हो गए हैं और अब पैसे की वैल्यू कुछ ज्यादा ही बढ़ गई है और अब सभी काम पैसों से हुआ करते हैं। पुराने जमाने में तो ज्यादातर काम ऐसे ही हो जाया करते, फसल दे दिया करते, उससे काम हो जाया करते, लेकिन अब पैसों का जमाना चल चुका था। अब करतार अपने पुराने दिनों को याद किया करता है कि अगर वो उस नौकरी में होता तो उसके दिन अच्छी तरह से व्यतीत हो जाते, लेकिन फिर वो सोचता है कि चलो कोई बात नहीं, माँ बाप की इच्छा थी तो माँ बाप की इच्छा से मैंने जिंदगी व्यतीत कर ली, कोई भी कैसी भी दिक्कत नहीं है। इसके बाद करतार अपने खेतों में खेतीबाड़ी किया करता और अपने परिवार का गुजर बसर कर रहा था। समय बड़ी मुश्किल से व्यतीत हो रहा था, लेकिन जैसे तैसे करके वो अपना समय व्यतीत कर रहे थे। तभी अचानक से उस गांव के अंदर बाढ़ आती है और बाढ़ के अंदर करतार की सारी फसल नष्ट हो जाती है। अब जैसी फसल नष्ट हो गई थी तो गांव के अंदर बहुत बड़ा संकट आ गया था और सभी लोग इस संकट से जूझ रहे थे। अब करतार बड़ा ही परेशान है कि वो अपने परिवार के गुजर बसर के लिए करे तो क्या करे। थोड़े बहुत राहत उसे इधर उधर से मिल रही है, लेकिन इस राहत से उसका काम नहीं चलने वाला। लेकिन तभी करतार को और पूरे गांव वालों को एक खुशखबरी मिलती है कि सरकार ने इन किसानों के लिए कुछ राहत धनराशि भेजी है जो कि किसानों के खातों में पहुंच जाएगी और बैंकों के अंदर से वो उसे प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद इस बात को सुनकर करतार बड़ा ही खुश होता है और जैसे ही वो राहत राशि किसानों के अकाउंटों में आती है तो उसके बाद करतार अपने अकाउंट से उस पैसे को निकलवाने के लिए चला जाता है बैंक में। बैंक में जाने के बाद वह मैनेजर से बात करता है और उससे कहने लगता है कि जो राशि सरकार ने हमें भेजी है उस राशि को मेरी को निकाल दीजिए, मुझे बहुत ज्यादा जरूरत है। लेकिन जो बैंक का मैनेजर था उसने सभी पैसों को रोक लिया था, यानी कि किसी भी किसान को कोई भी पैसे नहीं दिए थे और वह चाहता था कि इस मौके का फायदा उठाया जाए और जितने भी किसान यहां से पैसे लेने के लिए आए तो उनको उनमें से एक एक हजार रुपए कम करके दिया जाए। लगभग एक एकड़ के लिए पांच हजार रुपए सरकार ने डाले थे, तो इस आधार पर वो सोच रहा था कि एक एकड़ पे अगर एक हजार रुपए मेरे पास आ जाएंगे तो बहुत सारा रुपया पैसा मैं बना लूंगा। ये गांव वाले ही तो हैं, इन्हें कैसे भी उल्लू बना दूंगा और कोई भी कैसी भी दिक्कत नहीं होगी।
इसी बात को सोचकर जो बैंक मैनेजर होता है वो करतार से कह देता है कि तुम्हारा पैसा अभी नहीं निकल पाएगा, इसके लिए बहुत सारी कागजी कार्रवाई करनी होगी और उसके बाद ही ये पैसे तुम्हें मिल पाएंगे। अब करतार थोड़ा सा तो पढ़ा लिखा था, तो वह उससे कहने लगता है कि कौन सी कागजी कार्रवाई, तो उसे तरह तरह की स्कीमें बता देता है और कहता है कि ये सब कुछ पूरा करना होगा और इसके बाद ही तुम्हें ये पैसे मिलेंगे। तो करतार उसे समझाने लगता है, कहता है कि देखो मैनेजर साहब, ये पैसे मेरे हैं और मेरे खेत का नुकसान हुआ है, इसी वजह से सरकार ने ये पैसे किसानों के लिए भेजे हैं और मैं किसान हूं तो ये पैसे आपको मुझे देने होंगे। लेकिन बैंक का मैनेजर कहता है कि अभी ये आपको पैसे नहीं मिल सकते, इसके लिए ये सब कुछ करना होगा। जब करतार उनसे जिद करता है तो उसके बाद बैंक मैनेजर उन्हें धमका कर वहां से बाहर भगा देता है और कहता है कि अब तुम्हें पैसे बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे और तुम्हारे खाते को मैं पूरी तरह से सीज कर दूंगा। इस बात को सुनकर करतार को गुस्सा तो बहुत आता है, लेकिन जैसे तैसे करके वो अपने गुस्से को दबाता है और वहां से अपने घर चला जाता है। घर जाने के बाद जैसे ही वह अपने माता पिता की तरफ देखता है तो उसे अपने पिता को देखकर वो बात याद आ जाती है जब वो सिंचाई विभाग में लग गया था और उसके बाद उसके पिता के कहने पर उस नौकरी को छोड़कर यहाँ पे आ गया था। अगर वो उस नौकरी में लगा रहता तो शायद आज उसको ये दिन नहीं देखना पड़ता कि बैंक के अंदर से वो अपने पैसों को भी नहीं निकाल सके। फिर वो सोचता है कि चलो छोड़ो, जो हो गया सो हो गया, लेकिन आगे की सोचनी चाहिए, आगे क्या करना होगा। उसके सामने उसका परिवार था और वह नहीं चाहता था कि इन पैसों में से एक भी रुपया किसी को मिले, जैसा कि बैंक मैनेजर ने उससे कहा था। बैंक मैनेजर ने उससे कहा था कि हजार रुपए का खर्चा आएगा और उसके बाद तुम्हें चार हजार रुपए पर एकड़ के हिसाब से मिल सकते हैं। तो वह नहीं चाहता था कि उसके पैसों में से एक भी रुपया कोई और ले, तो इसी वजह से वह अपने दिमाग में सोचने लगता है। सोचते सोचते उसे वहां के डीएम साहब का ख्याल आता है, क्योंकि वो पढ़ा लिखा था और उसे पता था कि अगर डीएम चाहे तो बैंक मैनेजर पर कार्रवाई बिठा सकता है और मेरे पूरे पैसों को मुझे अच्छी तरह से दिला सकता है। दूसरे ही दिन करतार वहां से सीधा डीएम साहब के ऑफिस में पहुंच जाता है और वहां जाकर उन्हें अपनी पूरी कहानी बता देता है। डीएम साहब उससे कहते हैं कि अरे ऐसा कैसे हो सकता है, वो तुम्हारे पैसों को दे देगा और तुम एक बार जाकर देखो। तो करतार कहता है कि साहब मैं एक बार जा चुका हूं, वहां से उसने मुझे ढेर सारे कानून बता दिए और उनको बताने के बाद कह रहा था कि इसमें लगभग एक हजार रुपये का खर्चा आएगा, अगर एक हजार रुपये तुम पर एकड़ के हिसाब से कटवा सकते हो तो उसके बाद तुम्हें अभी के अभी पैसे मिल जाएंगे, वरना वो कह रहा था कि तुम्हारे खाते को मैं पूरी तरह से सीज कर दूंगा। अब डीएम साहब जब इस बात को सुनते हैं तो उन्हें भी बड़ी हैरानी होती है, क्योंकि सरकारी अधिकारी को नियुक्त किया जाता है पब्लिक की सेवा करने के लिए, लेकिन यहाँ का जो मैनेजर था वह किसानों को परेशान कर रहा था। इसके बाद डीएम साहब उसके साथ चलने के लिए तैयार हो जाते हैं और उसके ही जैसे कपड़े पहनकर उसके साथ उस बैंक के अंदर चले जाते हैं। करतार को डीएम साहब ने पहले ही बता दिया था कि तुम्हें बिल्कुल ये नहीं बताना कि मैं डीएम साहब हूं और साधारण तरीके से तुम्हें दोबारा से अपने पैसे मांगने हैं और फिर उसके बाद मैं बातें करूंगा।
अब करतार दोबारा से बैंक मैनेजर के पास जाता है और वहां जाकर उसे अपने पैसों को निकालने के लिए कहने लगता है। अब मैनेजर करतार की तरफ देखता और कहता है कि तुझे एक बार में कोई बात समझ में नहीं आती क्या? मैंने तुझे बताया था कि अगर तुझे अभी अपने पैसे निकालने हैं तो एक हजार रुपये देने होंगे। इतनी ही देर में डीएम साहब जो अभी तक मैनेजर की तरफ ही देख रहे थे तो उससे कहने लगते हैं कि एक हजार रुपये किस चीज के देने होंगे। अब जैसे ही मैनेजर इस बात को सुनता है तो वह करतार की तरफ देखता है और फिर डीएम साहब की तरफ देखता है। डीएम साहब की तरफ देखकर कहने लगता है कि भाई तू कौन है और तू यहाँ पर क्या कर रहा है, क्या तू किसान है? तो वो कहता है कि हाँ साहब मैं किसान हूँ, ये मेरे बड़े भाई हैं और ये बता रहे थे कि आप हजार रुपए मांग रहे हो, तो मैंने जब इनसे पूछा कि किस लिए पैसे मांग रहे थे तो ये पूरी बात को भूल गए थे, आप मुझे दोबारा बता दीजिए। इसके बाद जो बैंक मैनेजर होता है दोबारा से उसको तरह तरह के कानून बता देता है, ये पेपर तैयार होगा, वो पेपर तैयार होगा, और कहता है कि अगर आप इन पेपरों को खुद तैयार करवाते हो तो इनमें आठ सौ रुपये का खर्चा आता है, अगर आप चाहते हो कि हम इन्हें तैयार करवा दें तो हजार रुपये आपको हमें देने होंगे और हम इन पेपरों को अपने आप तैयार करके बैंक के लिए पूर्ति कर देंगे, और आप ऐसा करो इसमें से हजार रुपये हमें देकर आप यहां से इन पैसों को निकाल सकते हो। अब डीएम साहब इस बात को सुनकर उन पैसों को देने से मना कर देते हैं और कहते हैं कि ऐसा कोई कानून नहीं होता कि अपने बैंक में से पैसे निकालने के लिए इस तरह के फॉर्मेलिटी करनी पड़ेंगी। अब इस बात को सुनकर बैंक मैनेजर थोड़ा सा गर्म हो जाता है और वो उससे कहने लगता है कि तू कौन होता है हमें कानून सिखाने वाला, मैं मैनेजर हूं और मुझे पता है कि किस तरह से बैंक को चलाया जाता है, क्या तुझे पता भी है सरकारी काम किस तरह के होते हैं। ऐसा करके वह डीएम साहब को धमकाने लगता है और तभी ये बात डीएम साहब से बर्दाश्त नहीं होती। उसके बाद डीएम साहब मैनेजर से कहता है कि देखो आप बेशक से सरकारी अधिकारी हो, लेकिन ये प्रावधान कहीं भी नहीं बनता। मैं भी थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा हूं, ऐसी कोई बात नहीं है, तो मुझे भी पता है कि सरकारी काम किस तरह से होते हैं। ऐसी चीज़ों में इन चीज़ों का कोई भी मतलब नहीं होता जो चीज़ें आपने हमें बताई हैं, और इनके लिए हम पैसे आपको क्यों दें, आपको पैसे देने होंगे और अभी के अभी इनके पैसे निकाल कर इन्हें दे दो। अब इस बात को सुनकर जो मैनेजर होता है और भी थोड़ा सा गर्म हो जाता है और वहीं पर जो कैशियर वगैरह होते हैं उनको बुलाकर उन्हें धक्के मारकर बाहर निकालने के लिए कहने लगता है। उनसे कहता है कि इन्हें बाहर निकालो, ये ज़्यादा ही कुछ कानून जानते हैं। इस बात को सुनकर जो डीएम साहब होते हैं एकदम से अपना I card निकालते हैं और उस I card को हवा में लहराते हुए कहते हैं कि जो भी मुझसे हाथ लगाए उससे पहले इस I card को अच्छी तरह से पढ़ लेना और उसके बाद ही मेरे सामने खड़े होने की चेष्टा करना। इस बात को देखकर जो मैनेजर है वो भी थोड़ा सा हैरान हो जाता है और I card की तरफ गौर से देखने लगता है। जैसे ही वो देखता है कि ये तो यहाँ के कलेक्टर साहब है तो एकदम से उनके पैरों तले से जमीन खिसक जाती है, सर पे आसमान टूट पड़ता है और उसे लगता है कि ये आज मेरे से क्या हो गया। वह फौरन से कलेक्टर साहब के पैरों में पड़ जाता है और हाथ जोड़कर उनसे माफी मांगने लगता है। कहता है कि साहब मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई और आगे से ऐसा कुछ नहीं होगा, क्योंकि डीएम साहब को भी पता था कि ये बेमतलब के पैसे ले रहा है और इधर बैंक के मैनेजर को भी पता था कि बेमतलब के ही पैसे ये ले रहा है। लेकिन डीएम साहब उसे साफ साफ बोल देते हैं कि तुमने जितना किसानों को परेशान किया है उसकी सजा तो तुम्हें भुगतनी पड़ेगी। तुम्हें यहाँ पर इनकी सेवा करने के लिए रखा गया है, लेकिन तुम उल्टा इनको परेशान कर रहे हो और अपनी जेबें भर रहे हो। ऐसा करना बिल्कुल भी ठीक नहीं है और इसके लिए मैं तुम पर कार्रवाई जरूर से करूंगा। ऐसा कहकर डीएम साहब सबसे पहले तो करतार सिंह के पैसे उसे दिलाते हैं और दिलाने के बाद उन्हें लेकर उस बैंक से बाहर निकल जाते हैं। बाहर निकलने के बाद वह करतार सिंह का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं और कहते हैं कि अगर आप नहीं होते तो ये सब कुछ मेरे सामने नहीं आ पाता और ये लोग इसी तरह से किसानों को परेशान करते। करतार सिंह उल्टा डीएम साहब के हाथ जोड़ता है और कहता है कि साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने मेरे लिए इतना किया, वरना मैं तो ये सोच रहा था कि अगर इन लोगों ने मेरे पैसे बंद कर दिए तो मेरे परिवार का गुजारा कैसे होगा। डीएम साहब उसको समझाते हैं कि कोई बात नहीं, कैसी भी चिंता मत करो और इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई हो जाएगी। डीएम साहब वहां से अपने ऑफिस में जाते हैं और ऑफिस में जाने के बाद बैंक मैनेजर के खिलाफ उचित से उचित कार्रवाई करते हैं और इसके अंदर जो भी संलिप्त था सभी के ऊपर कार्रवाई की जाती है। इधर जो करतार सिंह है वो अपने पैसों को लेते हैं, पैसों को लेने के बाद गांव में चले जाते हैं। जब ये सब कुछ हो रहा था तो उस समय गांव के कुछ व्यक्ति और उस बैंक के अंदर बैठे हुए थे जो वहां पर इस सब नज़ारे को देख रहे थे। उन लोगों ने पूरे गांव के अंदर एक खबर फैला दी थी कि करतार के साथ जिला कलेक्टर आया था और उसने इसके पैसे निकलवा दिए हैं और बैंक मैनेजर को बुरी तरह से धमकाया है और ये तो एक बहुत ही पढ़ा लिखा व्यक्ति है। इसके बाद करतार की गाँव के अंदर वाहवाही हो जाती है और चारों तरफ लोग उसकी ही चर्चा करने लगते हैं। यह बात घूमते घूमते करतार के पिता के पास भी पहुंच जाती है तो करतार का पिता करतार की तरफ देखता है और देखने के बाद अपनी आंखों में आंसू ले आता है। करतार इस बात को देख लेता है और एकदम से अपने पिता के पास जाता है और कहने लगता है कि पिताजी क्या हुआ। तो उससे कहने लगता है कि बेटा मुझे माफ़ कर दो, मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी जो उस टाइम मैंने तुझे नौकरी नहीं करने दी। अगर उस टाइम मैं तुझे नौकरी पर लगा रहने देता तो तेरा जीवन और भी ज़्यादा बेहतर होता, लेकिन मैंने अपने बारे में सोचा और इसी वजह से तुझे नौकरी से हटा दिया। हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। करतार झट से अपने पिता को गले लगा लेता है और कहता है कि पिताजी इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, असल ये सब कुछ ऊपर वाले की मर्जी थी, ऊपर वाला चाहता था कि मैं उस नौकरी को ना करूं, तो इसी वजह से आपको मेरा पता मिल गया और आप लोग वहां पर चले गए मुझे वहां से हटाने के लिए। आप इस चीज के लिए बिल्कुल भी शर्मिंदा मत हो और अपने जीवन को अच्छी तरह से व्यतीत करो। करतार की होशियारी को देखते हुए गांव के सभी लोग उससे कहने लगते हैं कि भाई करतार तू पढ़ा लिखा भी है और अफसरों से बात करना भी जानता है, तो क्यों ना तुझे गांव का सरपंच होना चाहिए। करतार पहले तो मना करता है, लेकिन जब गांव वाले इस बात के लिए जोर देते हैं तो वह भी इस बात के लिए हामी भर लेता है और गांव वाले सभी मिलकर उसको अपना सरपंच घोषित कर देते हैं। इसके बाद करतार गांव की समस्याओं को बड़े अधिकारियों के पास ले जाया करता और उनको अच्छी तरह से सुलझाया करता। गांव के अंदर करतार का नाम हो गया था और सभी लोग अच्छी तरह से करतार के परिवार से और करतार के साथ व्यवहार किया करते थे। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी कहानी जहां पर एक व्यक्ति सरकारी नौकरी लग गया था, लेकिन बाद में उसके पिता ने उसकी सरकारी नौकरी हटवा दी और उसे वापस से गांव ले आया। गांव में फिर उसने कुछ ऐसा कर दिखाया जिसके जरिए वह सरपंच बन गया। आप क्या कहना चाहते हो करतार के बारे में, आप क्या कहना चाहते हो करतार के पिता के बारे में, आप क्या कहना चाहते हो डीएम साहब के बारे में? आपकी जो भी राय कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, लोगों के साथ शेयर कर सकते हो।
video अगर अच्छी लगी तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमें थोड़ा सा हौसला मिले आप लोगों के लिए ऐसे अच्छे अच्छे video बनाने के लिए। इन कहानियों को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना बिल्कुल भी नहीं है। यह कहानी आपको इसलिए सुनाई जाती है ताकि आप लोग इन कहानियों में से कुछ ना कुछ सीख सको और अपने जीवन में उस चीज़ को अप्लाई कर सको। मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिंदुस्तान।